इस थीनों कन्फियूस कर रहे हैं इसके शिकार इसका नشाना मुसल्मान पर हो ओरा है दोनों की स्ट्राटेजी बीजेपी को रास्ता दे रही है ना डिकेश शुखुमार को ना देव गोडा को ना मुसल्मान कि दीकेश शुखुमार का एक स्ट्रेटमेंट आया था कि वक्कल लिगास के समाज में एक चांस दो सीम के लिए इस पर आपका क्या पक्सिरा है वक्कल लिगास का मतलब हेगडे से करनाटक में और गौडास और गौंडर्स ऐसे लिंगायत छोड़ के जो बोलते हैं इसको वक्कल लिगास बोलते है उसमें इनों एस्टम किष्णा के बाद मेरे को एक चांस समझें सीम बनते हैं वक्कल लिगास करना चाहिए उनको वह उनक इनकी कोई साधिस है एकदम जबर्दत साधिस के हैं देव गोडा तो एकदम पुराने वक्कली का हैं गौडास हैं देव गोडा को छोड़के गौडास अभी नए डिके शिकुमार के साथ आना वह डाउटफुल नहीं वह क्या बोलता है वह एलिफेंट टास्क है उसका कैसे साधिस के देव गोडा को छोड़के तो यहां पर स्टाथी बनिए यह समझना जब देवगोडा जी जो है उनों तो क्या अच्छा की है क्या बुरा च्यही वेगी मेरे को मत एंस को क्या किये मक els अनुं देवगोडा समय तब वोट वक्तली गाका देवगोडा के उनकी उमर के जाइफ उमर के और कुमार सामी का जेडियस के नाम से जब लेते हैं तब एक्च्वल वोट्स लेते हैं देव गोडा और कुमार सामी भी लेते हैं वोकली घामे जो भी लेते हैं पांच या दस या पंडरा या पच्चीस सीटून की गोडास के आते हैं उसके साथ मुसल्मान का सपोर्ट रहत लिंगाप संवर्ट के चाहित हैं यह मुसल्माण ये मुसल्माण गॉडस के नाम से दिये इसाद कें इनके नमबर बड़े और इधर पサだS अब डिके शीव कुमार एकदम उबर क्या रहे है देव गौडास में इने अपने उक्डिगास में तो दोनों को बैलेंस सही नहीं मिलेगा दुनों का बैलेंस वक्कल लिगा इसका बैलेंस तूटेगा उदर पे कि इसे कि इसी स्टेज में ये मुसलमान जानते हैं क्या देवगोडा उमार सामी क्या कांग्रेस के साथ हुकुमत बनाएंगे क्या नई बीजेपी के साथ जाएंगे ये पक्की बात है ये लोग कन्फ्यूस करते हैं इसमें स्टाटेज आलरी तई हो चुकी है ये है कि भे हो सकता है देवगोडा बीजेपी के साथ जाएंगे तो मुसलमान का वोड बीजेपी को जाएगा तब इन्हों हारेंगे जरूर हारेंगे कौन डीकेश हुकुमार तो हारेंगे थोड़े सीट लेके हाज आएंगे तब अल्टिमेटली जदेवगोडा का वोड मुसलमानों के साथ जैसा अभी मुसलमान मान के जा रहे हैं तो हुकुमत ताफ डीकेश हो गयाना कांग्रेस की बनेगी क्या नहीं आपने बीजेपी की बनेगी ऑरेसस बीजेपी की बनेगी ये तो इसका मुकमिल तरीखे से यकदम पक्का उसका डेफिनेशन ये तीनों कनफिस कर रहे हैं इसके शिकार उसका नशाना मुसल्मान पर हो रहा है तो दोनों वोट जरूर फुटेंगे जब वकलिगा का कलेम उन्हों कर दिये कल और आज हमारे डिकेशी कुमार तो जरूर फाइदा डिकेशी कुमार को भी होगा और देवगोडा का भी होगा दोनों की पार्टी यह बैलन्स होएगी तो समझो आदे यह लेंगे क्योंकि आप तो देवगोडा के सामने तो यह बहुत इमेचुरी नहीं है उमर में और एक्स्पिरियंस में बहुत कम है तो गोडास जानते भी हैं वहाँ बटे जाएंगे तो यह बटने वाले जाएंगे फिर बीजेपी के साथ नहीं आज का अग्रिमेंट क्या है यह तमाम मसले में एकदम बैलन्स इनका दोनों का छुटके बैलन्स ज्यादा बनेगी बीजेपी की क्योंकि इनु तो जाएंगे बीजेपी के साथ या नहीं ना यह डिकेश कुमार बोल रहे हैं ना सिद्रामया बोल रहे हैं ना देवगोडा जी बोल रहे हैं कि यह हमें इंडिपेंडनेट आएंगे ने कभी हमें बीजेपी के साथ नहीं जाएंगे इसका वज़्च्रा बोल रहा हूं में जो भी नों करने दो balance करने तो उकलीगा कि मुसल्मान की भी तो strategy चाहिए मुसल्मान कौन से तरफ जा रही है बीजेपी के government लाना चाह रही है तो सीधे आप बीजेपी को vote करिए सीधे बोल के करिए अच्छा रहेगा देवगोडा उकलीगा के तरफ करने के बज़े वोट जब देवगोडा को vote करेंगे तो देवगोडा का जितना गोडा का vote है वोट का support बीजेपी को आएगा मतले भी नहीं है तो दोनों इन्हों इकल बाट लेंगे तब support चाहिए क्या यही डीकेश शेयोकुमार को यह गोडा support करेंगे क्या नहीं क्या यह मुसल्मान के vote से बीजेपी को देवगोडा support करेंगे यह निचीत है यह पक्का है तो यह तमाम चीजों में समल के सूच के जाना चाहिए और जो डीकेश शेयोकुमार बोल रहे हैं यह देवगोडा को भूल के बोल रहे हैं उन्हों देवगोडा को भूल नहीं पाते हैं नेगलेक नहीं कर पाते हैं देवगोडा के पार्टी को देवगोडा को खुद भी इनकी उमर देवगोडा की डीकेश शेयकुमार के वालिद से बड़ी है तो गोडा के लोग उनको भी मानेंगे थोड़ा इनको भी मानेंगे तो इसलिए ये आगे येक इस्प्लिट होएगा ये जो चीज है तो उनका जो बैलंस, इंबैलंस हो जाएगा उसमें मुसल्मान का वोट बीजेपी को जाएगा, बीजेपी की सरकार बनेगी, तो ये मुसल्मानों को ये सही है ये समझ रहे हैं कि हम इdragon डाला को डालके by jp की बनाएंगे इससे बहतर है कि अब ये दूसरे तरीक प्यसे सूचे कांग्रेस को डालें क्या नहीं जेडियस को डालके बीजेपी को लाएं क्या नहीं दोनों को भी नहीं दालें तो मुसल्मान के अलग स्ट्राटेजी हो यहां से यह तमाम फैसला होगा इनकी दोनों की स्ट्राटेजी बीजेपी को रास्ता दे रही है ना डिकेश शेयकुमार को ना देवगोडा को ना मुसल्मानों को